Board exam की डेट शीट के आने के बाद अब जो है ना आपके पास लगभग एक महीने का ही समय है और ये इम्पॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए कि लास्ट 30 Days Study Plan क्या होना चाहिए, किस तरीके से आप स्टडी करें जो कि आप आसानी से 95 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकें। तो इस वीडियो में कॉन्टीन्यूसली आपको बने रहना है और जानना है कि किस तरीके से आपको जो है अपना प्रिपरेशन करना है अपने Board Exam के लिए। सबसे पहले तो यहाँ पर बात करते हैं कि 30 डेज जो Study Plan है उसको आपको क्या करना चाहिए, आपको जो है सब्जेक्ट को टोटल नंबर ऑफ डेज से डिवाइड करना होगा। ओके, सबसे पहला काम यही है कि जो आपके टोटल डेज बचे हुए हैं आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए, उसको आप क्या करिए, अपने सब्जेक्ट से डिवाइड करिए और पता करिए कि कितने जो है दिन हमारे पास बच रहे हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए। अब 30 डेज़ भी हम नहीं मान के चलते हैं, क्यों? क्योंकि बीच में फेस्टिवल सीजन भी है, तो 3 दिन फेस्टिवल का मान लो और लास्ट 3 डेज़ मैंने रख लिया है फाइनल रिवीजन के लिए, ठीक है। तो आपका 30 में से 27 डेज़ तो पढ़ाई का, 3 डेज़ वो इधर फेस्टिवल वगैरह में चले जाने वाला है। तो अब जो है मेन पढ़ाई का कितना दिन आ गया हमारे पास, 24 डेज़। अब 24 डेज़ को किस तरीके से आपको यूटिलाइज करना है ये हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आप, आपको बता रही हूँ सिलेबस के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैंने क्लास 10th की बात को ध्यान में रखते हुए बनाया है इस वीडियो को। तो अब देखिए मैथ्स में जो है ना आपके पास टोटल 8 चैप्टर है, टोटल 8 चैप्टर है। इसके लिए आपको 5 डेज रखने हैं, क्योंकि कुछ चैप्टर ऐसे भी हैं जो आप एक दिन में एक ही चैप्टर कर पाओगे, जिस वजह और कुछ कुछ में आप 2 भी कर लोगे, जिस वजह से मैथ्स के लिए मैंने कितने डेज रखे हैं, टोटल 5 डेज रखे हैं। साइंस के, साइंस का जो सिलेबस है उसमें सिर्फ और सिर्फ आपके 6 चैप्टर हैं, 6 चैप्टर हैं। इसके लिए 3 दिन बहुत है, कोई इतना ज़्यादा डिफिकल्ट चैप्टर भी वहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। लाइफ प्रोसेस थोड़ा सा जो है लंबा चैप्टर है, तो उसके बदले में जो आपका ह्यूमन आई वाला है वो छोटा पोर्शन हो गया, ठीक है, तो वहाँ से आप कवर अप कर सकते हो। इंग्लिश को के लिए हमने रखा है 4 डेज, सोशल साइंस के लिए भी रखा है 4 डेज। सोशल साइंस का भी syllabus I think 7 chapters है टोटल, ठीक है ना। उसमें से हिस्ट्री है जो थोड़ा सा आपको एक दिन ले लेगा, बाकी आप दो-दो चैप्टर दे देना। हिंदी को देना है आपको 3 दिन, और कंप्यूटर या फिर IT आपके पास जो भी है उसको आपको देना पड़ेगा पूरे 5 डेज। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि सभी बच्चे उसे लाइटली ले लेते हैं। अब बात आती है सब्जेक्ट वाइज किस तरीके से आपकी टिप्स होनी चाहिए। तो जल्दी जल्दी हम बात करते हैं कि मैथ्स में आपको कौन-कौन से टिप्स फॉलो करने पड़ेंगे। First one is practice 2 chapters every day. 2 chapter आपको डेली तैयार करना है, टारगेट रखना है कि हाँ आज मेरा अगर मैथ का दिन है तो मैं क्या करूंगा, मैथ के 2 चैप्टर खत्म करूंगा, ठीक है।
और उसमें क्या करना है, आपको स्टार्ट करना है बेसिक कॉन्सेप्ट से। आप जो भी चैप्टर आपने स्टार्ट किया फटाफट से उसके बेसिक कॉन्सेप्ट, उससे रिलेटेड जो फॉर्मूलाज है, अगर आपने नोट्स वगैरह बना के रखा होगा तो वहाँ से क्विकली उसे रिवाइज कर लीजिए। उसके बाद आपको सबसे ज़्यादा फोकस कहाँ पर देना है, शॉर्ट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन में। जितने भी उस चैप्टर में शॉर्ट क्वेश्चन बन रहे हैं एग्जाम्पल में, आपके एक्सरसाइज में, और या फिर आपके पास एग्जाम्पलर है तो इसमें आप उन सबके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। बहुत ज़्यादा लॉन्ग क्वेश्चन आने वाले हैं नहीं इस, इस एमसीक्यू टाइप में, ठीक है ना। उसके बाद सॉल्व करने हैं आपको सैम्पल पेपर के सम्स। एक तो वो सैम्पल पेपर जो सीबीएसई ने हमें दिया है, तो कुछ क्वेश्चन तो उसमें से भी हमें देखने को मिलेंगे डिजिट वगैरह चेंज करके, और बाकी अब आपने कोई भी पब्लिशर का सैम्पल पेपर खरीदा है तो आप वहाँ से भी क्या कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। लास्ट में जब आपका शुरू सुबह से शुरू करोगे, आपका टारगेट होना चाहिए टेन आवर्स स्टडी का, बीच में गैप लेने के साथ साथ, ठीक है। तो अब लास्ट में क्या करना है, जो भी दो चैप्टर आपने उठाए थे लास्ट में उसके कॉन्सेप्ट जो है ना एक बार आंख बंद करके उसे रिवाइज कर लो, ठीक है ना, और कर लो कि इस चैप्टर में क्या क्या था, इससे रिलेटेड क्या फॉर्मूले थे, अब मुझे सब कुछ आता है कि नहीं आता, इतना सब कुछ अगर आता है तो आप आराम से सो जाओ। ये तो बात आई है मैथ्स के फाइनल प्रिपरेशन टिप्स की। अब बात आती है साइंस में आपको कौन कौन से टिप्स फॉलो करने हैं। तो साइंस में भी आपका दो चैप्टर का टारगेट होना चाहिए एक दिन के अंदर, क्योंकि अब गाइस ऐसा नहीं है कि आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, आपने पहले भी पढ़ा हुआ होगा साइंस, ठीक है ना। तो दो एक दिन में दो चैप्टर आप आसानी से कर सकते हैं। स्टार्ट करना है एनसीईआरटी बुक रीडिंग से, ठीक है ना। सबसे पहले स्टार्ट करो, एनसीईआरटी को पढ़ डालो, पहली बार पढ़ नहीं रहे हो इसलिए आप जल्दी जल्दी पढ़ डालोगे। केमिकल रिएक्शंस, अगर आपने केमिस्ट्री का उठाया हुआ है तो केमिकल रिएक्शंस फॉर्मूलाज ये करो। अगर आपने जो क्या कहते हैं बायोलॉजी या फिर फिजिक्स उठा रखा है तो उससे रिलेटेड जो डायग्राम है उसकी प्रैक्टिस कर लो, ठीक है ना। तो ये हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं, आपने अगर कोई भी शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कर रखा है तो उसको फटाफट से जो है रीड आउट कर लो। और उसके बाद जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस आपकी बुक में से, आपके क्वेश्चन बैंक में से, सैम्पल पेपर में से है, वो सारा का सारा कर डालो। ये बात आई है साइंस की। अब बात करते हैं सोशल साइंस में कौन कौन से टिप्स फॉलो करने पड़ेंगे। सो, सोशल साइंस में भी आपका चैप्टर का टारगेट है दो। जब हिस्ट्री करोगे तो आप एक चैप्टर एक दिन में कर लेना, ठीक है ना। स्टार्ट करेंगे वही बुक रीडिंग से, और उसके बाद रिवाइज करना हाईलाइटेड पॉइंट। हाईलाइटेड पॉइंट जो भी आपने रखा हो, एक तो है कि बुक में दिया हुआ रहता है हाईलाइटेड पॉइंट, कुछ सब्जेक्ट में नहीं रहते हैं तो आपने खुद भी अब इतना पढ़ा है तो आपने कुछ पॉइंट मार्क भी किया होगा, तो वो क्विकली आपको देख लेना है। कोई भी टेबुलर फॉर्म में भी अगर कोई डाटा दिया हुआ है तो उसको पढ़ना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि एमसीक्यू ज़्यादातर ऐसे जगह से ही बन जाते हैं। शॉर्ट नोट्स आपने प्रिपेयर किया हुआ है तो उसके उसको जो है फटाफट से रिवाइज कर लीजिए। और उसके बाद फिर वही बात कि सारे शॉर्ट क्वेश्चन जो भी आपकी बुक में से, क्वेश्चन बैंक में से, सैम्पल पेपर में से बन रहे हैं, उसको अटैम्प्ट कर डालिए। लिखना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, क्वेश्चन देखना है, आंसर पता होना चाहिए। आंसर नहीं पता तब ज़रूर आप उसको एक कॉपी में लिखोगे तो लिखने से वो चीज़ें याद हो जाएंगी। और फाइनल जो है एग्जाम से एक दिन पहले जो आपको टाइम मिलेगा तो थोड़ा सा आप उसमें पढ़ भी पाओगे। ऐसा तो है नहीं कि सारे क्वेश्चंस आपको आते हैं, कुछ ही क्वेश्चन है जिसमें कंफ्यूजन होता होगा, उसे आप क्या करो एक छोटा सा पेज पे लिख डालो।
अब उसके बाद बात करते हैं इंग्लिश में। इंग्लिश के अंदर आपको क्या करना है, आपके जो वैसे तो लेसन्स आपके छोटे छोटे ही हैं सब, आपको समरी पढ़नी है, पूरा का पूरा लेसन्स नहीं पढ़ना, उसकी समरी पढ़नी है। ग्रामर सेक्शन पे क्योंकि इंग्लिश में आपको चार दिन मैंने टाइम लिया है, बाकी आप ऊपर नीचे एक आध दिन कर लेना, अगर कोई सब्जेक्ट आपका ईजी है या कोई टफ है तो एक दो दिन आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है ना। अब ग्रामर सेक्शन पे आपको फोकस करना पड़ेगा, जो भी आपका सिलेबस में ग्रामर है, आर्टिकल है, टेंस है, ठीक है ना, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, तो उसके कॉन्सेप्ट्स के पढ़ो और साथ में जो है उसके जो है एमसीक्यू बेस्ड अगर जितना भी मिल सके उसकी प्रैक्टिस कर डालो, ठीक है ना। तो ये ये पॉइंट तो हमारा हो गया। उसके अलावा राइटिंग सेक्शन, राइटिंग सेक्शन में भी ना स्पेशली मेंशन है कि हाँ आपके पास कंप्लेनिंग लेटर आएगा, इस टॉपिक पे आएगा, इस टॉपिक, तो उसको क्या करो, आएगा तो फिल इन द ब्लैंक्स की फॉर्म में ही, ठीक है ना। लेकिन आपको उस राइटिंग सेक्शंस के बारे में एक दो जो है ना आपका पर्टिकुलर जो भी सिलेबस में है उसको आप एक दो बार लिख के देख लो, ठीक है ना, तो वो चीज़ बहुत अच्छा हो जाएगा। और आपके पास अगर इंग्लिश का सैम्पल पेपर है तो उसे भी सॉल्व कर लो, फिर उसमें क्या होगा पैसेज वगैरह भी आप थोड़ा सा कर पाओगे, पर ये आपको लास्ट में करना है। सबसे पहले ना जैसे आपके पास चार दिन है इंग्लिश के लिए, तो तीन दिन तो आप इन्हीं कामों में लगे रहो। लास्ट में सैम्पल पेपर में इंग्लिश में क्या होता है ना, सब कुछ मिक्सअप होता है, तो आप जो क्या करोगे इसे लास्ट में करोगे। और गाइस हिंदी के लिए भी सेम टू सेम वही प्रिपरेशन टिप्स है जो कि हमने इंग्लिश में देखे थे, ठीक है ना, क्योंकि दोनों लैंग्वेज है, दोनों में एक तरीके की strategy फॉलो होगी। बाकी ये हिंदी को तीन दिन में करना है क्योंकि हिंदी एक ईजी सब्जेक्ट है, हमारी मदर लैंग्वेज है, हम आसानी से इसे कर लेते हैं, एक बार देखते ही हमें सब कुछ याद हो, होता चला जाता है, कुछ भी नोट डाउन वगैरह करने की भी ज़रूरत नहीं होती। अब बात आती है जिनके पास कंप्यूटर या फिर आईटी जैसे सब्जेक्ट्स हैं, तो उनके उनके लिए टिप्स जो है बहुत जो है डेफिनेटली आपको काम करेगा, क्योंकि सभी बच्चे जिनके पास है ये और स्कूल खुला नहीं था तो इस वजह से ये बहुत सब्जेक्ट ऐसा रह गया होगा जिसमें आपने पढ़ा नहीं होगा, इस वजह से जो भी आपके सिलेबस में ना सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। इन दोनों सब्जेक्ट की खास बात यह है कि पहले भी एमसीक्यू आते थे, अब भी एमसीक्यू आएंगे। हालांकि पहले थोड़ा सा रिटर्न रिटर्न वाला पोर्शन भी आता था, लेकिन एमसीक्यू भी आते थे, तो इस वजह से इसके लिए आप पीवाईक्यू ज़रूर कांटेक्ट करेंगे, पीवाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की और जो है उसके आंसर्स देखेंगे। इसके अलावा sample paper sample paper CBSE ने हर सब्जेक्ट्स के दिए हैं, तो आप इसके भी क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर के जो आंसर्स है वो आप उसे रट लो फटाफट से। और जो भी आपका सिलेबस में पोर्शन है ना उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको जहाँ से भी मिल जाए ना, आपको यूट्यूब से मिल जाए, गूगल से मिल जाए, जहाँ से मिल जाए, फटाफट से उस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लो। यही आपके टिप्स आपके एग्जाम में काम आने वाले हैं। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आप इस टिप्स को फॉलो भी करोगे, अच्छे मार्क्स भी लाओगे और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करोगे।